अभी एक घटना है लोकमान्य नगर की, वहाँ पे अक्षत बांटने वाली हमारे जो समिति है वो वहाँ पे अक्षत बांट रही थी। वहाँ पे एक महिला ने रास्ते में रोका और उसने अक्षत के लिए कहा कि हमें भी अक्षत दीजिए, तो उन्होंने उन्हें अक्षत दिया उस टोली ने।
जी। जी, जी। जी।
फिर उसने बताया कि वो गैंगटोक से महिला आई थी और उस महिला ने उसको सिर माथे से लगाया और बताया कि हम पंद्रह तारीख तक kanpur ही रहने वाले थे और हम प्रतीक्षा कर रहे थे कि हमको अक्षत मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कैसे मिलेगा, और मेरा ये सौभाग्य है कि हमको ये यहाँ पे अक्षत प्राप्त हो गया।
अच्छा। जी। जी, जी। जी। जी।
तो बड़ा आश्चर्य से और बड़ा उत्साहित में हो रही थी और अति प्रसन्नता उसको महसूस हो रही थी कि हम गैंगटोक में रहेंगे, वहाँ अक्षत वहाँ बट रहा होगा, यहाँ हमें कैसे मिलेगा, और उसको मिला तो बड़ी प्रसन्न हुई वो महिला।
जी, जी। जी, जी। जी। हाँ। जी, जी, जी। जी। राम काज में लगे लोगों को जनमानस सिर आंखों पर बैठा रहा है। घर-घर अक्षत वितरण करने वाली टीम को राम का दूत मानते हुए उनका स्वागत किया जा रहा है। कहीं टीम के सदस्यों को टीका लगाकर आरती उतारी जाती है तो कहीं पुष्प वर्षा की जा रही है। घरों से जय श्री राम के उद्घोष हो रहे हैं। सभी लोग अपने आप को सौभाग्यशाली मान रहे हैं कि पांच सौ वर्षों का इंतजार उनकी आंखों के सामने खत्म हो रहा है। अक्षत वितरण कर रहे सोम गुप्ता बताते हैं, हर दिन एक अलग तरीके का अनुभव हो रहा है। आइए जानते हैं उन्हीं से।
सोम गुप्ता संघ में हमारा सहभाग कारवा के नाते इस kanpur उत्तर का जो क्षेत्र है उसमें सहभाग कारवा के नाते से जिम्मेदारी संघ ने हमको दी है।
फिलहाल आप जो है जन जागरण का काम भी कर रहे हैं, मतलब सभी को अक्षत पहुंचा रहे हैं, कैलेंडर पहुंचा रहे हैं कि भगवान राम के यहाँ मतलब ayodhya जाना है, बाईस के बाद जाना है और उस दिन दिवाली मनानी है, तो किस तरीके से आप पूरी योजना मतलब कर रहे हैं?
अभी हमारे पूरे ज़िले में जो कार्य क्षेत्र है उसमें हम लोगों ने इस, इस उत्तर भाग को ग्यारह भागों में विभाजित किया है और ग्यारह भागों में ग्यारह नगर, उसको हम लोग इकाई बोलते हैं, नगर इकाई। उस नगर इकाई में सबकी समन्वय समिति बनी है और उन ग्यारह इकाइयों में हम लोगों ने बस्तियों का विभाजन किया है।
जी।
सभी नगर बस्तियों में विभाजित हैं। उस बस्ती के बाद में उपबस्ती में एक विभाजन है। हम लोगों ने जो स्ट्रक्चर तैयार किया है वो उपबस्ती तक समन्वय समिति का स्ट्रक्चर तैयार किया है।
जी।
वो श्री राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा समारोह समिति, इस नाम से वो समितियां हैं।
जी।
उपबस्तियों तक जो समितियां हैं वो घर घर जाकर अक्षत देने का कार्य कर रही हैं।
तो जब आप जब घरों में जाते हैं तो कहीं बच्चे, कहीं पुरुष, कहीं महिलाएं मिलती है, तो उनमें कैसा जोश नजर आ रहा, लग रहा है कि अब हम त्रेता युग में आ गए हैं?
जी बिल्कुल, अभी जो उत्साह नज़र आ रहा है वो हम लोग बस्तियों में गए हैं, सेवा बस्तियों में गए हैं, जैसे यहाँ पे लक्ष्मीपुरवा बस्ती है, यहाँ फूलबाग के पीछे सेवा बस्ती है, वहाँ पे भी लोग अति उत्साहित हैं। लोग वहाँ पे जाने पे लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि हमारे घर में अक्षत कब आएगा। और कई जगह तो इस प्रकार के अनुभव आए कि हमारे कार्यकर्ताओं के लोगों ने जो है, जो अक्षत देने गए, लोगों ने आरती उतारी, कहीं पे माल्यार्पण करके स्वागत किया, कहीं पे तिलक करके स्वागत किया। इस तरह से अनेकानेक लोग जो यथासंभव कार्यकर्ताओं का स्वागत भी कर रहे हैं।
मतलब आप लोग को एक तरीके से भगवान का दूत मान के चल रहे हैं बहुत लोग तो, मतलब उतना ही आपकी भी मतलब स, स, मतलब सत्कार कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, लोग जो है राम काज करके ही हम लोग इसको महसूस कर रहे हैं कि हम ये राम काज ही है और राम ने हमको चुना है इस काम के लिए। राम की ही कृपा से हमें राम ने जी ने यह अवसर प्रदान किया है और रामदूत बन के ही हम सब गिलहरी सा योगदान सब कर रहे हैं। और हमारी समिति के लोग भी बड़े धन्य हैं जो इतने मनोभाव से, इतनी विपरीत परिस्थितियों में, इतनी ठंड है, बारिश का भी मौसम है, बारिश भी हो रही है, लेकिन रोज प्रतिदिन हमारी पूरी टीम टीम वर्क जो है लोग जो है निकल रहे हैं और घर घर अक्षत पहुंचा रहे हैं। अभी तक हम लोग सात तारीख तक का जो व्रत आया है उसमें हमारे ज़िले ने लगभग पचहत्तर से अस्सी हज़ार घरों में हम लोगों ने प्रत्यक्ष संपर्क किया है और उन घरों तक अक्षत पहुंचाया है।
बाईस तारीख को तो आप ayodhya में रहेंगे, हमारी पूरी शुभकामनाएं हैं कि आप ayodhya में लगे। तो आपका क्या संदेश है, मतलब लोग घरों से किस तरीके से दिवाली मनाएं, कैसे?
जैसा कि प्रांत का और ऊपर के अखिल भारतीय स्तर से आग्रह है कि हम सभी लोग अपने घर में दीपोत्सव मनाएं, झालर लगाएं। हम लोग 11 बजे तक का जो सुबह 10 बजे से और प्राण प्रतिष्ठा तक का जो समय है उसमें हम श्री राम जय राम जय जय राम का विजय मंत्र का जाप करें, सुंदरकांड करें, हनुमान चालीसा करें, या जिस तरह से भी हम राम जी की आराधना कर सकते हैं वो अपना अपने अपने क्रिएटिविटी के अनुसार कर सकते हैं। और मंदिर में जिस समय प्राण प्रतिष्ठा हो रही है श्री राम जन्मभूमि में, उसी समय पे उस मंदिर को भी ayodhya बनाकर उस मंदिर में भी हम लोग वहाँ पे आरती करें और उसके बाद प्रसाद वितरण और अन्य प्रकार से शाम को आतिशबाजी, रात्रि में दीपोत्सव, ऐसे पूरे दिन का कार्यक्रम हम लोगों ने नियोजित किया हुआ है। ऐसे ही हमारे सराफा बाजार में जैसे तय किया है ग्यारह हज़ार दीपों से नयागंज सराफा बाजार से का दीपोत्सव करेंगे। ऐसे अनेक हमारे यहाँ एक सोसाइटी है एलडीगो, उसने भी तय किया है कि हम एलईडी से उसका प्रसारण करेंगे। भजन संध्या का कार्यक्रम है, आतिशबाजी का कार्यक्रम है। ऐसे अनेकानेक संगठन अपने अपने तरीके से उत्साह के साथ में 22 जनवरी का उस क्षण को अपनी आंखों में सजोने के लिए सब लोग तैयार हैं।
चलिए, हमारी तरफ से भी बहुत बहुत शुभकामनाएं, हम भी इस तरीके से करेंगे और मतलब जैसा आप कर रहे हैं वैसा हम भी प्रचार करने का प्रयास कर रहे हैं अपनी तरफ से। बहुत बहुत।
और ये हमारे लिए अत्यंत गौरव और सौभाग्यशाली क्षण है कि हम अपने परिवार की तीसरी पीढ़ी उस बानवे के जो विवादित ढांचा था, उस विध्वंस में हमारी दादी भी वहाँ पे उपस्थित थी, हमारे पिताजी भी वहाँ पे थे और हम अपनी इस आंदोलन की तीसरी पीढ़ी और होने के नाते हमारे लिए तो ये अत्यंत गर्व का क्षण है कि हम इस परम सौभाग्य को, इस rammandir को बनते हुए अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं, जिसके लिए लगभग साढ़े चार लाख बलिदान लोगों ने बलिदान किया इस 500 वर्ष के संघर्ष में। और ये हमारे लिए तो अत्यंत सौभाग्य और परम राम की कृपा है कि इस क्षण को हम अपनी आंखों के सामने उसके साक्षी बनने का अवसर हमें प्राप्त।
तीस साल पहले 1990 और बानवे में, तो उस समय आप बहुत छोटे रहे होंगे, तो कैसा मतलब पिताजी जाते थे तो कैसा, एक समय तो नब्बे में बड़ी विपरीत परिस्थितियां थी, तो कैसा आपको मतलब क्या याद है आपकी?
जी। नब्बे के आंदोलन में तो हमें बहुत अच्छे से ध्यान है कि उस समय हम शिशु स्वयंसेवक हुआ करते थे। उस समय हम किदवई नगर में एक केशव शाखा थी, वहाँ पे शिशु स्वयंसेवक थे। तो जो जुलूस निकलते थे, जो रैलियाँ निकलती थी, उसमें सबसे छोटे होने के नाते से पूरा समाज बड़ा स्नेह करता था और सबसे आगे हम लोग भी उसके साथ में चलते थे। और बानवे के जब आंदोलन हुआ, बच्चा बच्चा राम का, जन्मभूमि के काम का, इन नारों का उद्घोष करते हुए उन जुलूसों में सबसे आगे हम लोग चलते थे। हमें जैसा याद है, दो हम लोग बराबर के कार्यकर्ता थे और बानवे में घंटा घर में गिरफ्तारी देने भी हम लोग उस समय दस वर्ष की आयु थी और सबसे छोटे कार्यकर्ता के नाते उस समय हम लोग भी गए थे।
जी।
और लोगों ने
अच्छा, दस वर्ष की आयु में आप गिरफ्तारी देने आ गए थे, इतना मतलब जोश था भगवान जी का।
हाँ, तो बानवे में घंटाघर गए थे और फिर वहाँ सबसे छोटे होने के नाते हर जुलूस में हर जगह स्वागत होता था, लोग मालाएं पहनाते थे, बड़ा गर्व महसूस होता था। और फिर घंटाघर से फिर हमारे चाचा जी और अन्य लोग थे, उनके साथ में हम वापस आ गए थे और पिताजी के साथ में और जो अन्य लोग थे वो फिर गिरफ्तारी दे के वो लोग गए थे।